नमस्ते दोस्तों, मैं mithlesh kumar अपने YouTube channel Latest Update में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कि आप Redmi Note 5 Pro में अपने फिंगरप्रिंट को कैसे डिलीट कर सकते हैं। जो आपने अपने फ़ोन में फिंगरप्रिंट ऐड किया है, आप उसको कैसे डिलीट करें। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक गुजारिश है कि आप अगर हमारे YouTube चैनल पे नए हैं तो हमारे इस YouTube चैनल को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारी नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये आपको कैसे करना है मैं अब आपको इस बात की जानकारी दूंगा। दोस्तों, पहले हम अपने फ़ोन के सेटिंग में जाएंगे। फ़ोन के सेटिंग में जाएं जाने के बाद दोस्तों हमको इसको ऊपर करना है। ऊपर करने के बाद दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं आपको नीचे ऑप्शन मिलता है लॉक स्क्रीन एंड पासवर्ड। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, आप जैसे जैसे क्लिक करेंगे आप ऊपर देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिल जाता है मैनेज your fingerprints. दोस्तों, अगर आपने इसमें फिंगरप्रिंट्स नहीं लगाए होंगे तो आपको यहाँ फिंगर ऐड फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आएगा, तो आप मैनेज एंड मैनेज फिंगरप्रिंट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपने जो भी फ़ोन में पासवर्ड डाल रखा होगा उसे आप टाइप कीजिए और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पे एक फिंगर ऐड कर रखा है तो मुझे इसे डिलीट करना है। आप चाहे तो इसमें किस दूसरा फिंगर, तीसरा फिंगर, जो भी आप जितने बंदों, पांच बंदों का फिंगर ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसे डिलीट करना चाहता हूं तो मैं इस पर क्लिक करूंगा। उसके बाद दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिलता है नीचे रिमूव फिंगरप्रिंट। तो आपको करना क्या है, आप रिमूव फिंगरप्रिंट पे क्लिक कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों ये इस, इस पे जो है फिंगरप्रिंट अब नहीं है, फिंगरप्रिंट रिमूव हो चुका है। दोस्तों इस तरीके से इस बहुत ही आसान तरीके से आप अपने फिंगरप्रिंट को रिमूव कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आप सभी को ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप सभी हमारे इस चैनल पर नए हो तो हमारे इस चैनल को Subscribe करें। Thank you for watching.